दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे mesh lagna fal 2021। 2021 में मेष लग्न वालों के लिए क्या स्थितियां रहेंगी, आखिर मेष लग्न वालों के लिए 2021 कैसा जाएगा, नया वर्ष कैसा जाएगा, इसके बारे में जानेंगे। दोस्तों अभी तक हमने 2021 का राशिफल जाना था, अब हम प्रारंभ कर दिए हैं मेष राशि का लग्न फल यहाँ पर बताएंगे और प्रत्येक लग्न का फल हम बारी-बारी से बताएंगे। इस वीडियो में मेष लग्न वालों के लिए भविष्यफल बताएंगे कि आपका 2021 कैसा रहेगा। लेकिन उससे पहले कुछ दर्शक ऐसे भी होंगे जिन्हें पता नहीं होगा कि लग्न आखिर कैसे पता करें या हमारा लग्न क्या है, तो उनकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आपको लग्न पता नहीं है, वैसे तो अगर आपने हमसे कंसल्ट वगैरह किया होगा, कुंडली दिखाई होगी, तो हम आपको पहले ही बताते हैं कि आपकी राशि क्या है, आपकी लग्न क्या है, आप किस नक्षत्र में जन्म लिए हैं, वो सब जान सब जानकारी हम देते हैं आपको। लेकिन उन लोगों के लिए भी जानकारी दे दें जिन लोगों ने हमसे कुंडली इत्यादि नहीं दिखाई, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर हैं, तो उनकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आपको लग्न चेक करना है तो आपको लग्न में देखना है कि अगर आपकी मेष लग्न की कुंडली है, आप किसी सॉफ्टवेयर में, किसी मोबाइल के एप्लीकेशन इत्यादि में कुंडली बनाएंगे या आपकी कुंडली बनी हुई है, तो आप वहां पर जाइए और लग्न कुंडली देखिए। एक तो चंद्र कुंडली होगी, तो चंद्र कुंडली जहां लिखा होगा वहां चंद्र लग्न है। जो आप राशिफल देखते हैं वो चंद्र लग्न के आधार पर होता है, और यह है लग्न, जो आपकी लग्न कुंडली होगी उसमें अगर आपकी लग्न कुंडली में जो 12 भाव होते हैं, जो 12 खाने होते हैं, जो पहला खाना जो शुरू होता है, पहले खाने में एक नंबर लिखा होगा। अगर एक नंबर लिखा है तो आपकी कुंडली मेष लग्न की है। और बाकी अगर आपको जानकारी है कि आपकी मेष लग्न है तो आप इस वीडियो को देखिए, आपका भविष्यफल क्या कहता है, लग्न के आधार पर आपका 2021 कैसा रहेगा, इसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम आपको जानकारी देंगे आपकी लव लाइफ के बारे में, आपकी मैरिड लाइफ के बारे में, आपकी फैमिली लाइफ के बारे में, आपके रिलेशनशिप के बारे में, आपके करियर के बारे में, जॉब के बारे में, व्यवसाय के बारे में, सभी के बारे में विस्तार से बात करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम शुरू शुरुआत करेंगे आपके विद्यार्थियों की। विद्या विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा 2021। मेष लग्न वालों देखा जाए तो विद्यार्थी अगर आप हैं तो आपके जीवन में एक ऊंचाइयां आप जरूर अपने विद्याध्ययन में बहुत सारी बदलावों के साथ में ऊंचाइयां पकड़ेंगे और बहुत कुछ मन भी लगेगा पढ़ाई में। लेकिन इस बीच में कुछ भटकाव की स्थिति बनेगी, कभी-कभी मन बहुत ज़्यादा आलस्य में जाएगा। और ख़ास करके जो फरवरी का महीना है 2021 में, इस महीने में कुछ तनाव रहेगा, कुछ अकेलापन महसूस करेगा।
अकेलेपन की वजह से आपके पढ़ाई में बहुत सारे विघ्न आ सकते हैं। और खास करके लव लाइफ को अगर हम आगे जानकारी देंगे लव लाइफ के बारे में, तो लव लाइफ में कुछ प्रॉब्लम की वजह से भी पढ़ाई में काफ़ी प्रभाव पड़ेगा। उसके साथ साथ देखा जाए तो अगर इत्यादि कोई एग्जाम इत्यादि देते हैं तो परीक्षा में पूर्ण सफलता आपको प्राप्त होगी। और खास करके आपके लिए अक्टूबर का महीना और सितंबर का महीना भी काफ़ी हद तक विद्या अध्ययन में रुचि बढ़ाने के लिए और परीक्षा में संपूर्णतः सफलता प्राप्त कराने के लिए बहुत बेहतर माना जाएगा। अगर हम बात करते हैं लव लाइफ की, तो लव लाइफ में देखा जाए तो जनवरी का महीना, फरवरी का महीना अकेलापन लेकर आएगा। बहुत सारी अकेले स्थितियां ऐसी बन जाएंगी कि अकेलापन रहेगा, जिससे उम्मीदें हैं या उम्मीदें थी वो उम्मीदें तोड़ दे, या आपका पार्टनर आपको इग्नोर करने लगे, ये स्थिति बन जाएगी, जिस वजह से एक ईगो वाली समस्या भी आपके सामने आएगी। आप कुछ हैं तो ईगो जो आपके सामने एक तरह से ईगो की लाइन जो है वो आपको बार बार डिस्टर्ब करेगी और आपकी लव लाइफ की मेन वजह भी ये होगी। आपको गुस्सा आएगा, क्रोध आएगा जनवरी फरवरी में बहुत ज़्यादा। और बाकी स्थितियां जो और महीने हैं उनमें काफ़ी नॉर्मल हैं, काफ़ी अच्छी हैं लव लाइफ के लिए, लेकिन इन महीनों में अपने आप को संभालना होगा। खास करके देखा जाए तो आप किसी से लगाव करते हैं, एक तरफा मोहब्बत करते हैं, तो उसमें भी आपको ये देखना होगा कि एक तरफा जो आपका प्यार है, क्योंकि आप जल्दबाज प्रवृत्ति के होते हैं, जल्दबाजी में आप वो व्यक्ति आपको पहले फ्रेंड बनाना चाहता है और फ्रेंड आप बनना नहीं चाहते हैं। आपकी आदत होती है कि आप फ्रेंड क्या होता है, आप प्यार करना है तो प्यार करना है, आपको तो मतलब साफ साफ बोलने की आदत होती है और साफ साफ कहने की आदत होती है, तो उस ओर आप भागेंगे। आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप धैर्य की कमी नहीं रह पा रख पाएंगे। तो धैर्य की कमी जो होगी उस वजह से आप इस प्रॉब्लम में जाएंगे। तो जनवरी फरवरी का महीना तो लव लाइफ के लिए ख़राब है, लेकिन और महीने काफ़ी बेहतर हैं मेष लग्न वालों के लिए। और अगर हम बात करते हैं मैरिड लाइफ की, तो मैरिड लाइफ में खास करके देखा जाए तो थोड़ी बहुत परेशानी तो जनवरी में भी है, फरवरी में भी है और मार्च में भी है, लेकिन ये परेशानी मतभेद की है। एक दूसरे की बात नहीं मानेंगे बिल्कुल भी, एक दूसरे का सम्मान नहीं करेंगे, इस वजह से प्रॉब्लम आएंगी। उसके साथ साथ कुछ भाइयों की वजह से या आपके देवर या जेठ की वजह से भी प्रॉब्लम मैरिड लाइफ में आने आ सकती हैं। आपके जो ससुराल वाले हैं उनके फैमिली के कुछ भी रिलेटिव ऐसे लोग हो सकते हैं, रिलेटिव या रिलेशन कुछ ऐसा हो सकता है जिस वजह से प्रॉब्लम आए इन महीनों में। बाकी महीनों की स्थितियां काफ़ी बेहतर देखी गई हैं।
मैं ये जो लग्न फल बता रहा हूँ वो पूरी तरह से ग्रहों पे आधारित होकर के बता रहा हूँ, क्योंकि बृहस्पति का जो ट्रांजिट है वो भी मैंने अध्ययन किया है, शनि का है वो भी, और राहु केतु का तो वो वहाँ पर स्थापित रहेंगे उनका भी, बाकी अन्य ग्रहों का है वो भी मैंने कुछ लिया है, लेकिन जैसा जैसा आपको हर वर्ष होता है उसके बारे में आपको जानकारी देते रहते हैं। हर महीने जो भी योग बनते हैं उसके बारे में बताते रहते हैं, जो भी परिवर्तन होता है उसके बारे में बताते रहते हैं। इसीलिए हम यहाँ पर आपको बहुत ही आपको संक्षेप में केवल आपकी जो जानकारी आपको चाहिए वो ही बता रहे हैं। तो यहाँ पर आपके लिए अगर हम बात करते हैं करियर से रिलेटेड, तो करियर में आपको काफ़ी उच्च सफलता मिलेगी। थोड़ी भागदौड़ रहेगी, थोड़ी परेशानी रहेगी, लेकिन इन परेशानियों का कुछ ना कुछ निर्णय जरूर निकलेगा। थोड़ी समस्या आ सकती है, हो सकता है एक बार में काम ना बने, लेकिन सफलता प्राप्त होगी करियर में। अगर आप जॉब में खास करके आप राजकीय सेवा या शासन प्रशासन से जुड़े हुए कार्य करते हैं, करियर में बहुत ऊंचे जाएंगे। प्रमोशन के अधिकारी अगर हैं तो प्रमोशन के योग बनेंगे। उसके साथ साथ पुलिस, सेना, मिलिट्री इत्यादि में भी, रेलवे इत्यादि में भी प्रयासरत हैं तो काफ़ी बेहतर परिणाम आपके लिए 2021 लेकर आएगा। सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपके लिए बेहतर योग बनेंगे। और खास करके अप्रैल के महीने में कुछ ऐसा हो जाए जिसका लोगों में एक तरह से उत्साहवर्धन हो जाए और बहुत सारी धूम मच जाए, मतलब कुछ अप्रैल के महीने में खास होने वाला है आपके लिए। और बहुत बड़ी बात मैं बोल रहा हूं आपको, खास करके अधिकारी रैंक या कुछ बड़ा पाना चाहते हैं, कुछ बड़े योग हैं आपकी किस्मत में, कुछ बड़ा अगर बनना चाहते हैं और बड़ी सोच है आपकी, तो निश्चित ही आप अप्रैल के महीने में कुछ ऐसा प्राप्त करने वाले हैं जिससे आपके अंदर तो खुशी होगी ही होगी, लेकिन आपके फैमिली, आपके परिवार के लोगों में जो खुशी होगी वो बेहद आपको आनंद प्रदान करने वाली होगी। अगर हम बात करते हैं आपको खास करके प्राइवेट जॉब इत्यादि, गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छे योग हैं। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा बहुत तनाव हो सकता है, बॉस के साथ में खटपट हो सकती है, बॉस के साथ बॉस के साथ में थोड़ा बहुत तनाव रह सकता है। हो सकता है कि बॉस की कुछ बातें पसंद ना आए, बॉस के साथ में वो मतभेद रहे और उस वजह से आपको थोड़ी बहुत परेशानी ऑफिस में, प्राइवेट सेक्टर में, और खासकर इंजीनियर इत्यादि हैं, IT sector इत्यादि में, तो वहाँ पर रिश्ते खराब हो सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट जॉब में अधिकारी रैंक या बड़ा कुछ पाना चाहते हैं, बहुत अच्छे योग हैं। और उसके साथ साथ देखा जाए अगर आप कोचिंग इत्यादि करवाते हैं किसी भी प्रकार से, अगर आप जिम सेंटर इत्यादि चलाते हैं तो उसके लिए काफ़ी बेहतर आपके लिए परिणाम रहेंगे और आप काफ़ी बेहतर आप इस वर्ष कर पाएंगे और फाइनेंस की भी स्थिति बहुत बेहतर कर पाएंगे अपनी। उसके साथ साथ बिजनेस में आपके लिए बहुत बड़ी ऊंचाइयां लेकर आने वाला है 2021। बिजनेस में खास करके ऊंचाइयां तो लेकर आने वाला है, लेकिन इस बिजनेस में आपको कर्ज लेकर के ही आगे बढ़ना चाहिए। थोड़ा सा कर्ज ले लें, लेकिन इस 2021 में किसी को कर्ज ना दें, भूल करके भी कर्ज ना दें, नहीं तो पैसे जल्दी वापस नहीं मिलेंगे।
उसके साथ साथ देखा जाएगा कि आपको कुछ चीज़ों से लगाव हो जाएगा। इस 2021 में कुछ चीज़ों से विशेष लगाव हो जाएगा, लेकिन 2021 20 नवंबर के बाद में वो चीज़ें आप आपके आपसे छीन लेगा। तो देखा जाए तो वो स्थितियां आपके लिए थोड़ी खतरनाक होंगी, जिससे कि आपको पूरा 2021 आपके लिए बेहतर जाएगा, लेकिन वो स्थितियां जो होंगी, वो जो खतरनाक स्थितियां होंगी, उस वजह से आपका मनोबल, आपके अंदर की एनर्जी कम हो जाएगी और आपको थोड़ा घबराहट, थोड़ा अजीब सा लगेगा। ऐसा लगेगा कि सब जाते जाते बहुत कुछ परेशान या बहुत कुछ बर्बाद कर दिया 2021 ने। ये बहुत बड़ी परेशानी आ जाएगी। लेकिन और सब चीज़ों के लिए बहुत बेहतर है, खास करके विदेश यात्रा के योग बनेंगे। अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का व्यापार करना चाहते हैं, करते हैं तो बहुत अच्छे योग बनेंगे, बहुत अच्छी स्थितियां हैं, बहुत धन लाभ होगा आपको। और 2021 में विदेश के लिए यात्रा जरूर करेंगे, अगर करना चाहते हैं तो जरूर करें, बहुत अच्छे परिणाम रहेंगे। और विदेश में ही रहते हैं और कोई समस्या आ रही थी, मकान लेना चाहते हैं, विदेश में सरकार के द्वारा मकान इत्यादि मिलने वाला है, उसमें कोई समस्या आ रही थी तो वो सॉल्व हो जाएगी। यानी कि मकान, वाहन इत्यादि आप खरीद सकते हैं, विदेश में रहते हैं, आपको बहुत सारी चीज़ों में बहुत फायदा होने वाला है। उसके साथ साथ ये भी देखा जाएगा कि अगस्त सितंबर में आप मकान इत्यादि भी बनवा सकते हैं, ज़मीन इत्यादि खरीद सकते हैं, वाहन इत्यादि खरीद सकते हैं। यह आपके लिए आपका लग्न फल बताया, पूरा वर्ष का भविष्य आपके लिए ऐसा है। यहाँ पर आपको बस खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा और बाकी आपके लिए कुछ नहीं है। कोर्ट कचहरी मुकदमा इत्यादि अगर कोई चल रहा है उसके बारे में अगर बोलें तो कोर्ट कचहरी मुकदमा इत्यादि से घबराने की जरूरत नहीं है, इग्नोर करिए, सब ठीक हो जाएगा धीरे धीरे, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपके शत्रु खुद ही आपसे परेशान हो जाएंगे, आप इतनी तरक्की करेंगे कि लोग आपसे जल जल करके ही शांत हो जाएंगे। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि उसी से आपको आने वाले वीडियोस प्राप्त होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।